Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ladies sweater, gents sweater, baby sweater, girls sweater, cap, blanket आदि में ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमने एक बेस रो बना के कंप्लीट कर लेनी है। ये बेस रो हमारी रिपीट नहीं होगी। स्टार्टिंग में हमने एक बेस रो बना के कंप्लीट करनी है और रॉन्ग साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से फर्स्ट बेस रो। अब बेस रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, एक फंदा हमने उतार लेना है, धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे। चार फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए धागा पीछे करेंगे और नेक्स्ट देखिए एक फंदे को हमने डबल रोल करके बुनना है। तो देखिए सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और इस फंदे को ऐसे डबल रोल करके बुनेंगे। एक हो गया, फिर एक बार और सिलाई में धागा लपेटेंगे। इस तरीके से एक फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे। नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे। तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और देखिए एक बार हो गया, फिर एक बार सिलाई में धागे को और लपेटेंगे। इस तरीके से हमने डबल रोल करके एक फंदे को बुन लेना है। फिर धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, फिर एक फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे। फिर लास्ट में देखिए चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी फर्स्ट बेस रो कंप्लीट हो गई। अब रॉन्ग साइड से देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो।
बेस रो हमारी रिपीट नहीं होगी। अब देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो, पहला फंदा उतारेंगे। नेक्स्ट हमने चार फंदे उल्टे बुनने हैं, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे। अब नेक्स्ट देखिए पैटर्न वाला फंदा आ जाता है, तो इस फंदे को हमने डबल रोल करके बुन लेना है। इस तरीके से देखिए, एक, दो। फिर नेक्स्ट देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे। फिर नेक्स्ट फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे, एक, दो। अब नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, एक फंदा डबल रोल करके बुनेंगे। फिर लास्ट में हमारे चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, लास्ट वाला फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे। अब नेक्स्ट फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे, तो सीधी साइड से हम सिलाई डालेंगे और देखिए नेक्स्ट फंदे को हम डबल रोल करके बुन लेंगे। फिर धागा अपनी side, next same process repeat होगा, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा पीछे। नेक्स्ट फंदा हमारा डबल रोल करके आएगा, तो सीधी साइड से हम सिलाई डालेंगे और इस फंदे को डबल रोल करके बुनेंगे। ये देखिए, फिर धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे। अब नेक्स्ट फंदे को हमने डबल रोल करके बुनना है, तो सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और देखिए एक बार लपेट दिया सिलाई में धागा, फिर एक बार और, इस तरीके से हमने इसको डबल रोल करके बुन लेना है। फिर लास्ट में हमारे चार फंदे उल्टे आएंगे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की थर्ड रो।
पहला फंदा उतारेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे। फिर देखिए नेक्स्ट देखिए जो डबल रोल वाला फंदा है इसको रॉन्ग साइड से भी हम डबल रोल करके बुनेंगे। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो है। फिर देखिए नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे। नेक्स्ट फंदा हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर चार फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार। फिर नेक्स्ट फंदा डबल रोल करके आएगा। फिर लास्ट में हमारे चार फंदे उल्टे, लास्ट वाला फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे। फिर धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए डबल रोल वाला फंदा आ जाता है, इसमें हम पैटर्न डालेंगे। तो देखिए इस फंदे को हम इस तरीके से ऐसे नीचे स्लिप कर देंगे, उतार देंगे। अब देखिए एक बार खोल दिया इस फंदे को, फिर दो, तीन, चार, इस फंदे को हमने चार बार खोल लेना है। ये देखिए इस फंदे को हमने चार बार खोल दिया, एक, दो, तीन और चार। अब देखिए जो ये फंदा है इसको थोड़ा इस तरीके से खींच लेंगे, इस फंदे को खींच लेंगे और देखिए इस तरीके से इसको राइट नीडल में लेंगे। अब देखिए जो ये फंदे हैं, ये खोले हुए धागे हैं जो, इस फंदे के अंदर से निकालेंगे इनको। अब देखिए जो ये फंदा हमने राइट नीडल में उठाया है इसको हम ऐसे लेफ्ट नीडल की सहायता से उठाएंगे और देखिए जो खोले हुए चार धागे हैं इनके ऊपर से उतार के इस तरीके से स्लिप कर देंगे। ये देखिए अब देखिए जो ये धागे हैं हमारे, इसको एक बार और बुनेंगे। तो इस धागे को हम पीछे करेंगे और देखिए इन धागों को एक बार और बुन लेंगे इस तरीके से।
फिर धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए हमारा पैटर्न बनेगा। तो देखिए इस फंदे को ऐसे स्लिप कर देंगे। जो डबल वाला फंदा है इसको हमने स्लिप कर लेना है। अब इस फंदे को चार बार खोलेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये चार बार इस फंदे को खोला। अब देखिए ये जो नीचे फंदा है इसको ऐसे उठाएंगे राइट नीडल में और थोड़ा इस तरीके से खींच लेंगे। ये खींचा हमने। अब देखिए जो ये चार धागे हैं इनको भी हम राइट नीडल में उठाएंगे। अब देखिए इस फंदे को इन चार धागों के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे इस तरीके से। अब देखिए इस फंदे को एक बार और बुनेंगे ऐसे इस तरीके से। ये देखिए ये हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। फिर धागा अपनी साइड, नेक्स्ट हमने चार फंदे उल्टे बुनने, एक, दो, तीन, चार। फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमारा पैटर्न वाला फंदा आ जाता है। फिर इस फंदे को इस तरीके से स्लिप करेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार बार हमने इस फंदे को खोलना है। फिर देखिए इस फंदे को ऐसे राइट नीडल में उठाएंगे, इस तरीके से थोड़ा खींचेंगे। अब देखिए जो ये चार बार खोले हुए धागे हैं इनको भी हम राइट नीडल में उठाएंगे, इन चार धागों के ऊपर से इस फंदे को उतार लेंगे इस तरीके से। अब देखिए जो ये चार धागे हैं इनको एक साथ एक बार बुन लेंगे इस तरीके से। ये हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। फिर धागा अपनी साइड, लास्ट के चार फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए रिपीट पैटर्न, पहला फंदा उतारेंगे, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक फंदा हम डबल रोल करके बुन लेंगे। फिर नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा, चार फंदे उल्टे, एक फंदा डबल रोल करके बुनेंगे। सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे। रॉन्ग साइड से अपनी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट कर लेंगे। फ्रंट साइड से देखिए सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, चार फंदे उल्टे, एक फंदे को डबल रोल करके बुनेंगे। फिर नेक्स्ट सेम प्रोसेस रिपीट होगा। चार फंदे उल्टे, एक फंदे को डबल रोल करके बुनेंगे। सेम प्रोसेस को हम रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी सिक्स रो कंप्लीट करेंगे। अब देखिए रॉन्ग साइड से सेवन्थ रो पहला फंदा उतारेंगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, फिर एक फंदा डबल रोल करके आएगा, एक दो। इस तरीके से हमने डबल रोल करके बुन लेना है एक फंदा। फिर चार फंदे उल्टे, सेम प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे। रॉन्ग साइड से अपनी सेवन्थ रो कंप्लीट करेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से एट्थ रो पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए पैटर्न वाला फंदा आ जाता है। अब इस फंदे को हम ऐसे स्लिप करेंगे, बिना बुने उतार लेंगे इस तरीके से। अब चार बार इस फंदे को खोलेंगे, एक दो तीन और चार। चार बार हमने इस फंदे को खोलना है। अब देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको देखिए ऐसे उठाएंगे, ये देखिए राइट नीडल में उठाएंगे और इस फंदे को थोड़ा इस तरीके से खींच लेंगे। अब देखिए जो चार बार हमने फंदे खोले हैं इनको भी हम राइट नीडल में उतारेंगे। अब देखिए जो ये फंदा हमने, ये देखिए जो राइट नीडल में उठाया है, ये पीछे के चार धागों के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे इस तरीके से, देखिए ऐसे। अब इस फंदे को हम एक बार और बुनेंगे। ये देखिए इस तरीके से ही हमारा पैटर्न आना स्टार्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, एक दो तीन चार, चार फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए पैटर्न वाला फंदा आ जाता है, इसको हम स्लिप करेंगे। फिर चार बार इस फंदे को खोलेंगे, एक दो तीन चार, चार बार हमने इस फंदे को खोलना है। अब देखिए जो नीचे ये फंदा है इसको राइट नीडल में उठाएंगे, फिर इस तरीके से थोड़ा खींच लेंगे। अब देखिए जो चार बार खोले हुए धागे हैं इनको भी हम राइट नीडल में उठाएंगे और इस फंदे को इन चार धागों के ऊपर से इस तरीके से उतार देंगे। ये देखिए ऐसे। अब इस फंदे को एक बार और बुनेंगे। अब नेक्स्ट देखिए सेम प्रोसेस रिपीट होगा। चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा पीछे। नेक्स्ट फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, चार बार खोलेंगे, दो, तीन, चार। फिर इस फंदे को उठाएंगे राइट निडल में, थोड़ा इस तरीके से इस फंदे को खींचेंगे, फिर इन चार धागों को भी उठाएंगे राइट निडल में और इस फंदे को इन चार धागों के ऊपर से उतार के स्लिप करेंगे इस तरीके से। अब देखिए इस फंदे को एक बार और बुनेंगे। लास्ट में हमारे चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, लास्ट वाला फंदा सीधा। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से जो हमारी पैटर्न की नाइन्थ रो आएगी, इसमें हमारा पैटर्न रिपीट होगा। नाइन्थ रो को हमने फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.